Hello friends and welcome back to our channel Banarasiya the learning channel. तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक और योग उपनिषद जिसका नाम है yogattattvoupanishad। तो UGC-NET Yoga के सिलेबस के अकॉर्डिंग हमें ये सारे टॉपिक्स इस पर्टिकुलर yogattattvoupanishad में से पढ़ने हैं। वो क्या है? यहाँ पे चार योग बताए गए हैं, मंत्र योग, लय योग, हठ योग, राजयोग और उनके स्टेजेस, राजयोग के स्टेजेस बताए गए। साथ ही साथ इसमें डाइट और दिनचर्या के बारे में बात कही गई है और प्राइमरी सिम्टम्स ऑफ योग सिद्धि और प्रिकॉशंस, क्या प्रिकॉशंस एक योग साधक को लेने चाहिए और क्या सिद्धि के लक्षण हैं, ये बताए गए हैं। सो, अगर हम देखें yogattattvoupanishad के बारे में तो उपनिषद में 142 श्लोक्स हैं या वर्सेस बताए गए हैं जिसमें ये सारी, अ, जो इन्फॉर्मेशन है वो बताई गई है। और yogattattvoupanishad जो है कृष्ण यजुर्वेद का पार्ट है। योग तत्व का मतलब है योग के तत्वों का गूढ़ निरूपण, जहाँ पे जो बिल्कुल एब्स्ट्रैक्ट एलिमेंट्स है या एब्स्ट्रैक्ट अंडरस्टैंडिंग है योग के बारे में और उनके एलिमेंट्स के, वो बताई गई हो, इसलिए इसका नाम रखा गया yogattattvoupanishad। और इस पर्टिकुलर उपनिषद में फोर पार्ट्स ऑफ योगा समझाए गए हैं, मंत्र योग, लय योग, हठ योग और राजयोग। और उपनिषद ये भी कहती है कि बेस्ट वे कैवल्य को पाने का जो है वो योगा है, मतलब योगा के माध्यम से आप सबसे अच्छे तरीके से और आसान तरीके से कैवल्य को पा सकते हैं। तो types of yoga explain in yogattattvoupanishad, कौन-कौन से योगा जो हैं वो बताए गए हैं। तो भेद के हिसाब से, ठीक है, या कैरेक्टरिस्टिक के बेसिस पे यहाँ पे चार योगा बताए गए हैं, मंत्र योग, लय योग, हठ योग और राजयोग। इनको सीक्वेंस में भी याद रखना है आपको, क्योंकि, अ, जो हमारा क्वेश्चन होता है जिसमें हमको सीक्वेंसिंग में अरेंज करना होता है या, अ, असर्शन एंड रीजन में ऐसे क्वेश्चंस बनने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। और उनके स्टेजेस और अवस्था भी इसमें बताई गई हैं। तो ये चार योग की, अ, स्टेजेस कौन से हैं, अवस्था कौन सी है? तो आरंभ अवस्था, घट अवस्था, परिचय अवस्था और निष्पत्ति अवस्था, जो कि हम आने वाले स्लाइड्स में डिस्कस करेंगे। फर्स्ट इज मंत्र योग। तो मंत्र योग के बारे में क्या बताया गया है yogattattvoupanishad में? The one who recites the mantra containing matri the beginning for 12 years will gradually owns the knowledge of Ashtasiddhi, but will remain a fool or alpa buddhi in yoga and become a low grade और अधम कोटि साधक। मतलब जो मात्र मातृ कन वाली जो मात्राएँ होती हैं, ठीक है, मंत्रा होते हैं जिनमें मातृ का धातु लगता है, उसको 12 साल तक प्रैक्टिस करने से अष्ट सिद्धि होती है, ठीक है। पर ऐसे साधकों को अल्प बुद्धि का माना गया है और अधम कोटि का साधक, यानी कि बहुत निम्न कोटि का साधक यहाँ पे बताया गया है उनको, ठीक है। अब ये मात्रा जो है या मातृ जो धातु है वो क्या है? तो मातृ धातु जो है वो 51 संस्कृत अल्फ़ाबेट जो है वो सीरीज़ में जब जमते हैं तो वो मातृ धातु बनाते हैं। और इस पर्टिकुलर धातु का जब मंत्र करता है तो मंत्र योग, मंत्र योगा की सिद्धि होती है, ऐसा माना जाता है। और उनको सबसे लो ग्रेड के साधक माने जाते हैं जो मंत्र योगा से साधना करते हैं। नेक्स्ट is लय योगा। तो जब चित्त लय में चला जाता है, ठीक है, या कंटेम्पलेशन ऑफ चित्ता, जब चित्ता बिल्कुल फोकस होके किसी लय में चला गया तो उसे लय योग कहते हैं। इस पर्टिकुलर उपनिषद में ये कहा गया है कि लय, चित्त के लय में जाने के लिए करोड़ ऑफ मेथड्स यहाँ पे बताए हुए हैं, मतलब इस पर्टिकुलर उपनिषद में नहीं, ऐसे, ठीक है, बहुत सारे मीन्स हैं चित्त को लय में ले जाने के लिए, ऐसा इस उपनिषद में कहा गया है। नेक्स्ट is हठ योगा। तो हठ योगा में जितना भी पोर्शन इस पर्टिकुलर yogatattvoupanishad में बताया गया है वो आपका पूरा सिमिलर है हठ योग प्रदीपिका से, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे मुद्राओं की बात की गई है तो महामुद्रा, महाबंध, महावेद और खेचरी मुद्रा बताई गई है। बंधा, जालंधर बंध, उद्यान बंध, महाबंध यहाँ बताए गए हैं। इसके अलावा नाद अनुसंधान को यहाँ पे दीर्घ प्रणव संधान के नाम से प्रैक्टिस करने के लिए कहा गया है। इसके अलावा लिसनिंग ऑफ परम सिद्धांत मीन्स जो भी, अ, श्रुतिज होती हैं, परम ज्ञान होते हैं, ठीक है, वो सारे डिस्कोर्सेज को सुनने के लिए यहाँ पे बताया गया। साथ ही साथ प्रैक्टिस करना है वज्रौली, अमरौली और सहजोली मुद्राओं को, ऐसा इस yogatattvoupanishad में हठ योगा के लिए बताया गया है। फिर उसके बाद है राजयोग, जिसको सबसे उच्च कोटि का योग माना गया है। यहाँ पे इस, अ, मंत्र, लय, हठ और राजयोग जो सीक्वेंस में दिया है उसका ये मतलब भी यही है कि सबसे निम्न कोटि का मंत्र योग और सबसे उच्च कोटि का राजयोग, इसीलिए इसका नाम राज रखा गया, राजयोग मीन सुप्रीम योगा। तो जैसा कि हम सब जानते हैं राजयोग मतलब अष्टांग योग होता है, तो इसके आठ अंग होंगे, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा और समाधि, ध्यान और समाधि। तो यहाँ पे यम में क्या बताया गया है, यम जो है वो तो बताए ही गए हैं, साथ ही साथ यहाँ पे सूक्ष्म आहार के बारे में यम में बताया गया है yogatattvoupanishad में। तो यहाँ पे मैंने जो है मेन मेन पॉइंट्स जो उस पर्टिकुलर, अ, लिम्ब के हैं वो ही सिर्फ डिस्क्राइब किए हैं, क्योंकि पूरा पूरा यम पढ़ने से हमें कोई बेनिफिट नहीं है और हम कंफ्यूज होंगे, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे जगह जो है यम नियम बताए गए हैं। तो यहाँ पे यम में आपका सूक्ष्म आहार के बारे में बात कही गई है, ये yogatattvoupanishad में आपको याद रखना है। नियम में यहाँ पे अहिंसा को रखा गया है। इसके अलावा आप मुझे कमेंट करके बताइएगा और कौन सी हठ योगा की टेक्स्ट है जिसमें नियम में अहिंसा को रखा गया है।
नेक्स्ट आसनास में सिद्धासन, पद्मासन, सिंह आसन और भद्रासन, यहाँ चार आसन बताए गए हैं। और प्राणायाम में यहाँ बताया गया है नाड़ी शुद्धि। तो पद्मासन में बैठकर नाड़ी शुद्धि प्रैक्टिस करने से नाड़ी प्यूरिफाई होती है, ये बताया गया है। और नाड़ी शुद्धि का प्रोसीजर क्या बताया गया है कि लेफ्ट नोस्ट्रिल से इनहेल करना है और कुंभक लगाना है, फिर राइट से एक्सहेल करना है। और ऐसा थ्री मंथ्स तक प्रैक्टिस करने से जो है नाड़ी प्यूरिफाई हो जाती है, ऐसा माना गया है इस उपनिषद में। तो ये ड्यूरेशन और ये रेशियो आपको याद रखना है। Sixteen is to sixty four is to thirty two का रेशियो यहाँ पूरक, रेचक और कुंभक का बताया गया है और प्रैक्टिस का ड्यूरेशन यहाँ पे बताया गया है थ्री मंथ्स। फिर है प्रत्याहार। तो जैसे कि हम सब जानते हैं सारे जो इंद्रियां हैं उनको वश में करने की जो क्रिया है वो प्रत्याहार है। फिर धारणा, तो धारणा जो स्पेसिफिक कंटेम्पलेशन है, फोकस्ड अटेंशन जो हम लेके जाते हैं अपने चित्त का, वो धारणा है। और ध्यान, दो तरह के ध्यान जैसा कि हठ योग में बताया गया सगुण और निर्गुण ध्यान, वैसा भी यहाँ पे बताया गया है। तो आपको क्या करना है, श्रीहरि का ध्यान लगा के अपने दोनों आईब्रो के बीच में ग्लैबेला या फिर आपके आज्ञा चक्र वाली जो स्थान है वहाँ पे ध्यान लगाना है। और समाधि के लिए यहाँ पे कहा गया है साम्य अवस्था, मतलब जब इंसान जो है साम्य अवस्था में पहुंच जाता है तो वो समाधि होती है। और ये अष्टांग योग यहाँ पे बताया गया है। उसके अलावा ऑब्स्ट्रक्शंस ऑफ या ऑब्स्टिकल्स क्या हैं योगा में इस yogatattva upanishad के अकॉर्डिंग, तो आलस्य, खुद की बढ़ाई करना, मंत्र के भरोसे रहना, पर्टिकुलर चीज़ की सिद्धि के लिए आप मंत्रा चैंटिंग करो, वो पैसा पर महिला या, अ, स्त्री पे ध्यान होना और लालच, ये सब जो है योग साधना में बड़े ऑब्स्टेकल्स माने गए हैं। और ये सबको अवॉइड करना चाहिए अगर आपको अपनी साधना को उच्च कोटि का बनाना है, तो ऐसा इस उपनिषद में बताया गया है। नेक्स्ट जो है डाइट, तो डाइट के बारे में यहाँ बताया गया है कि बिगनिंग जब आप कर रहे हैं प्रैक्टिस की आसन और प्राणायाम की, तो आपको सिर्फ मिल्क और घी कंज्यूम करना है, ये इस उपनिषद में कहा गया है। इसके अलावा योग वृद्धि कारक आहार कौन-कौन से हैं, गेहूं, मूंग और चावल, ये तीन चीज़ यहाँ पे योग वृद्धि कारक के नाम से बताई गई है। और क्या चीज़ें हमें अवॉइड करनी है, तो मसाले, हींग, बहुत ज़्यादा नमक और एक्सेसिव ड्रेनिंग एक्टिविटीज़, कोई भी ऐसी एक्टिविटी जिसमें ज़्यादा एनर्जी ड्रेन हो रही हो वो हमें नहीं करना है योग साधना के दौरान, ऐसा इस उपनिषद में बताया गया है। फिर डिफरेंट स्टेजेस जैसे कि देखा गया था हमने, आरंभ अवस्था, घट अवस्था, परिचय अवस्था और निष्पत्ति अवस्था, ये चार स्टेजेस हैं योगा के। तो आरंभ अवस्था में क्या होगा कि कुंभक के बेनिफिट जो हैं वो यहाँ पे बताए गए हैं आरंभ अवस्था में, और कुंभक की प्रैक्टिस के लिए आगे योगी को मोटिवेट किया गया है। तो कुंभक के क्या बेनिफिट्स हैं, one can achieve kumbhak siddhi, will get benefit, can levitate, means जैसे।